बगोदर प्रखंड स्थित अनोखे शिव मंदिर हरिहर धाम की अनोखी कहानी है। मंदिर का आकार शिवलिंगाकार होने के कारण यह मंदिर अनोखा है। इसके अलावा मंदिर की ऊंचाई भी 65 फीट है, जो दूर से ही दिखाई देता है। मंदिर का इतिहास पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ है। पश्चिम बंगाल निवासी अमरनाथ मुखोपाध्याय के द्वारा मंदिर का निर्माण कराया गया है। बताया जाता है कि वह काफी विद्वान थे। बंगाल में जज के पद पर भी नियुक्त थे। बताया जाता है कि सांसारिक मोहमाया को त्याग करते हुए उन्होंने चारों धाम की यात्रा के लिए पदयात्रा करने निकले थे। पदयात्रा के दौरान ही वे बगोदर में रुके थे और उन्हें उस समय वह स्थान पसंद आ गया था जहां भी मंदिर बनाया गया है। इसके बाद लोगों के सहयोग से उन्होंने इस मंदिर का निर्माण कराया। कलाकार कितना पारखी होता है, यह बात भी इस मंदिर की बनावट से पता चलता है। मंदिर के पुजारी विजय पाठक ने बताया कि 1988 ईस्वी में मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा कराया गया था। इसके बाद से प्रत्येक वर्ष यहाँ महाशिवरात्रि उत्सव मनता आ रहा है। बताया कि मंदिर के संस्थापक अमरनाथ मुखोपाध्याय 1991 को प्राण को त्याग दिए थे। महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में उमड़ती है भीड़, जिसका जायजा लिया बगोदर संवाददाता ने। आइए देखते हैं एक रिपोर्ट। बगोदर के हरिहर धाम में महाशिवरात्रि के मौके पर यहाँ शिव भक्तों का सैलाब उमड़ता है। पूजा अर्चना करने के लिए न सिर्फ बगोदर और आसपास के इलाके के श्रद्धालु पहुंचते हैं, बल्कि दूर दराज से भी श्रद्धालु पहुंचते हैं एवं भगवान भोले का आराधना करते हैं। मंदिर के पुजारी विजय पाठक ने बताया कि शिवरात्रि की तैयारी पूरी कर ली गई है। इसे लेकर मंदिर को आकर्षक तरीके से सजाया गया है। मंदिर की साफ सफाई का कार्य भी पूरा कर लिया गया है। महाशिवरात्रि के मौके पर अहले सुबह में सरकारी पूजा होने के पश्चात श्रद्धालुओं के पूजा अर्चना के लिए दिन भर मंदिर खुला रहेगा। रात्रि में श्रृंगार पूजा के अलावा चारों पहर पूजा की जाएगी। इस बीच शिव पार्वती विवाह उत्सव मनाया जाएगा। इस मौके पर स्थानीय कलाकार आनंद पांडे के द्वारा रात्रि में भजन कार्यक्रम प्रस्तुत किया जाएगा। बगोदर से धर्मेंद्र पाठक की एक रिपोर्ट।
चलिए।
यहाँ सबका मनोकामना पूर्ण होता है। शिवरात्रि हो और अपना सावन का पुनिया हो, 12 महीना भीड़ रहता है यहाँ। और यही सब, इससे ज़्यादा आप क्या बोलें।
आज महाशिवरात्रि है। फागुन का महीना का जो कृष्ण पक्ष का चतुर्दशी होता है, इसको महाशिवरात्रि कहते हैं। हर एक महीना में होता है, हर महीना में महाशिवरात्रि होता है, लेकिन ये फागुन का मास जो है ये महाशिवरात्रि है। इस दिन हरिहर धाम में सुबह से 4 बजे 5 बजे से भक्त लोग आ रहे हैं, जला अभिषेक कर रहे हैं और अभी तक तो चल ही रहा है। देखिए 8-9 बजे तक चलेगा। फिर 4 पहर का पूजा होगा। विशेष माता पार्वती और शिव जी का विवाह उत्सव मनाया जाएगा और 4 पहर का पूजा होगा और सभी भक्त लोग उसमें से शामिल होंगे। बाबा का बाराती धूमधाम से मंदिर परिसर में निकलेगा और जो प्रत्येक वर्ष जो इस रूप से होता है उसी प्रकार से इन साल भी मनाया जाएगा।